सहारा से जुड़ी छोटी बड़ी सभी जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर एक लेटेस्ट अपडेट पहुँचे सबसे पहले आपके पास। दोस्तों, आज हम आपके लिए ताज़ा ताज़ा अपडेट लेकर आए हैं। ये अपडेट दैनिक जागरण से है। बड़ी अपडेट Sahara India की है। शिष्टमंडल ने की सहारा से भी विवाद सुलझाने की मांग। Sahara India परिवार ब्रांच गढ़शंकर के मैनेजर अमरजीत सिंह ग्रोवर की अगुवाई में एक शिष्टमंडल एसडीएम गढ़शंकर अरविंद कुमार व डीएसपी नरेंद्र सिंह ओजला से मिला। नमस्कार दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी न्यूज़ टीवी। जैसे कि आप जानते हैं कि सहारा की हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट हम आपके लिए लेकर आते हैं। फिर बड़ी अपडेट जो हम आपके लिए दोस्तों लेकर आए हैं, ये जागरण टाइम्स है। बड़ी अपडेट सुनाने से पहले दोस्तों आपसे अनुरोध है कि चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल सके कि आज जो हम सहारा की ताज़ा ताज़ा अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं ये क्या है। ये बड़ी अपडेट संवाद सहयोगी गढ़शंकर से हमारे पास आई है। गढ़शंकर Sahara India परिवार ब्रांच गढ़शंकर के मैनेजर अमरजीत सिंह ग्रोवर की अगुवाई में एक शिष्टमंडल एसडीएम गढ़शंकर अरविंद कुमार व डीएसपी नरेंद्र सिंह ओजला से मिला। अधिकारियों को ब्रांच मैनेजर अमरजीत सिंह ग्रोवर ने Sahara India परिवार के एक पत्र का हवाला देते हुए सहारा से भी विवाद व समय समय अनुसार किए जा रहे भुगतान के बारे में जानकारी दी। इसके बाद ही बताया कि कंपनी पिछले चवालीस वर्षों से काम कर रही है। पिछले आठ सालों से सहारा सेबी केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, जिसमें कोर्ट के आदेश अनुसार चौबीस हज़ार सौ करोड़ रुपया सेबी के पास जमा करवाया गया है। यह पैसे कंपनी वापस लेने के लिए जद्दोजहद कर रही है ताकि निवेशकों का समय से भुगतान किया जा सके। ब्रांच मैनेजर की अगुवाई के साथ पहुँचे सीनियर वर्कर चेतन कुमार, नरेंद्र कुमार, पम्मा, धीरज कुमार, जसपाल सिंह, कृष्ण लाल व मनदीप सिंह ने उक्त अधिकारियों को आग्रह किया कि इस उनकी समस्या को डीसी होशियारपुर, पंजाब सरकार, केंद्र सरकार व उच्च अधिकारियों के ध्यान में पहुंचाते हुए सहारा के वर्कर व निवेशकों को राहत प्रदान की जाए। मुलाकात के उपरांत उपरोक्त अधिकारियों की तरफ से पूर्ण सहयोग का भरोसा दिया गया। या दोस्तों, एक भरोसे का झुंझुना यहाँ पर पकड़ा दिया गया है और अब देखना यह है कि ये जो इस वक्त छोटी छोटी बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ चल रही हैं, कहीं धरने प्रदर्शन चल रहा है, कहीं सेबी के कर्मचारियों द्वारा निवेशकों का पैसा जो सेबी के पास अटका पड़ा है, उसको वापस लेने के लिए जो कर्मचारियों ने यहाँ पर अपनी एक अर्जी डाली है ताकि सरकार इसको संज्ञान में ले और संज्ञान में लेकर इन निवेशक और कर्मचारियों की परेशानियों को दूर करे। अब दोस्तों, इस वक्त हर तरफ से सेबी और सहारा को घेरा जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी सरकार संज्ञान नहीं ले रही और सरकार को इसमें संज्ञान लेना पड़ेगा, क्योंकि ये मामला 9 करोड़ गरीब निवेशकों के भविष्य से जुड़ा है और सरकार को ये देखना है कि गरीब निवेशकों का जो इस वक्त उनचास हज़ार सौ से भी ज़्यादा करोड़ रुपया निवेशकों का इस वक्त फंसा हुआ है, कुल बाईस हज़ार सौ करोड़ रुपया जो सेबी विवाद के चलते सेबी के अकाउंट में पड़ा है, उसको वापस लेने की ये जद्दोजहद एक अलग से चल रही है और निवेशकों की सुब्रत राय के खिलाफ जद्दोजहद अलग चल रही है। यही दोनों तरफ से मामला खींचातानी का चल रहा है। पूरा इसका टारगेट इस वक्त सहारा से भी विवाद हो या निवेशकों का पैसा हो या कार्यकर्ताओं का जो इस वक्त मामला चल रहा है, उसको लेकर सरकार को संज्ञान में लेना चाहिए ताकि इन सभी का उद्धार हो सके, सभी को समय से पैसा मिल सके, सभी की परेशानियां दूर हो सके। तो दोस्तों, इसी को लेकर आज फिर हम आपके लिए ये अपडेट लेकर आए थे। अपडेट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी कुछ आँख खुल सके और वो लोग भी कुछ आगे की कार्रवाई कर सकें। तो दोस्तों, मिलता है फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। साइनारा दोस्तों।